आगे बढ़ेंगे अमेरिकी राजदूत ने किया है खावडा उर्जा परियोजना का दौरा जानकारी ऐसी है अरडानी समू की खावडा परियोजना का दौरा किया गया है एरिक गार्सेटी ने अरडानी समू की तारीफ भी इसको लेकर किया है एरिक गार्सिटी ने द्विपक्षे साजिदारी के प्रशंसा की है और इसकी तारीफ करते हुए एप्रिशेट किया गया है अमेरिकी राज़दूत ने खावडा, उर्जा, परियोजना का दोरा करते हुए इस परियोजना के बारे में जानकारी भी ली इसे समझा भी और इसके काम को लेकर भी जानकारी ली है एरिक गार्सिटी ने प्रशंसा की है इस परियोजना की अडानी समू की खावडा परियोजना जिसको लेकर रख एरिक गार्सिटी ने न सिर्जानकारी दी बल्कि विपक्षिय साज्यदारी की प्रिशंसा भी की है खावडा उर्जा परियोजना अडानी समू की तरफ से ये जो इनिशेटिव है इसकी तारीफ अभू रही है अमेरिका में जिस तरीके से चर्चा है अडानी ग्रूप की भारत में अमेरिका के राजदूत है एरिक गार्सिटी अडानी ग्रूप की खावडा नवीकर्णिय उर्जा परियोजना देखने के लिए वो पहुँचे ये दुनिया में सबसे बड़ी नवीकर्णिय उर्जा पर करने के बाद सोचल मीडिया प्लाटफॉंग एक्स पर लिखा गुजरात में खावडा नवीकर्णिय उजा परियोजना को देखने के बाद मुझे प्रेढ़ना मिली वो लिखते हैं कि मैंने भारत के शुद रूप से शूने कार्बन उत्सरजल लक्षों को आगे बढ़ाने अग्रियोजनाओं के बारे में जाना और देखा परियावरन अनुकूल विकास के लिहास से ग्रीन एनरजी महत्वपूर्ण है साथ ही उन्होंने कहा कि हमारी द्विपक्षे साज्यदारी क्षेत्र और दुनिया के लिए स्वच्छ और हरिद भविश्य के समाधान को आकार देने को लेकर खास है महत्वपूर्ण है अडानी ग्रीन एनरजी लिमिटेड गुजरात के कच्छ के खावड़ा में बंजर भूमी पर 30,000 मेगवाट क्षमता की दुनिया की सबसे बड़ी नवीकर्णिय उजा परियोजना विक्सित कर रही है 538 वर किलोमीटर में निर्मित ये पैरिस के आकार से पांच गुना और लगभग मुंबई शहर जितनी बड़ी परियोजना है कमपनी ने काम शुरू करने के 12 महीने के भीतर 2000 मेगवाट क्षमता चालू की है 30,000 मेगवाट क्षमता की पूरी परियोजना के 2030 तक पूरा होने का अनुमान भी है समू के चेर्मेन है गौतम अडानी जिन्होंने सोचल मीडिया काउंट एक्सपर गार सिटी के साथ एक तस्वीर शेर की है और इस यात्रा के लिए उन्होंने धन्यवाद भी दिया है उन्होंने लिखा खावडा में अडानी की 30 गीगावाट क्षमता के नवीकर्णिय उजा परियोजना इस्थल और मुंदड़ा बंदरगाह पर आनी के लिए भारत में अमेरिकी राजदूत का आभारी हूँ अमेरिकी राजदूत का अडानी समू के परियोजना इस्थल पर जाना और उसे साजनी करने के कदम को भारत के सबसे बड़े इंट्रास्ट्रक्शर ग्रूप में अमेरिकी सरकार के भरोसे के संकेत के तोर पर देखा जा रहा है